मित्रों जय माता दी। कैसे हैं आप सब? इस कोरोना महामारी में कृपया करके अपने घर पे ही रहें, कम से कम बाहर निकलने की कोशिश करें और जब बाहर निकलें तब आपके पास कोई ना कोई ठोस कारण जरूर होना चाहिए बाहर निकलने का। ऐसा नहीं कि किसी ऐसे छोटे मोटे काम से जो कि काम चल सकता था, ऐसे काम से हम बाहर निकलें और अपने और अपने परिवार को और सुरक्षा में डाल रहे हैं। सिर्फ पुलिस की लाठी ही नहीं बल्कि आपको अपनी रक्षा भी करनी है। पुलिस की लाठी तो चलिए दस मिनट या एक घंटे या दो घंटे या एक दिन तक उसका असर रहेगा, लेकिन अगर एक बार कोई संक्रमित हो जाएगा तो ज़िंदगी भर के लिए उस पर असर पड़ सकता है। तो घर पे ही रहिए, जब कोई बहुत ही ज़रूरी काम हो तभी बाहर निकलिए, या अगर ऐसे सहायता के कार्य से आप जुड़े हुए हैं तो भी आपको बाहर निकलना चाहिए। फिर तो आप सब कुछ देख ही रहे हैं, फिर तो आपको निकलना ही चाहिए। अगर किसी सहायता के काम से जुड़े हुए हैं, जैसे डॉक्टर, नर्स, पुलिस, स्वयंसेवी संस्था के लोग, जो कोई भी, तो अपना ख्याल रखिए। आइए अब जानते हैं आज का संपूर्ण और विस्तृत राशिफल। यह संपूर्ण राशिफल है मंगलवार यानी कि 5 मई 2020 का। अगर हिंदी कैलेंडर यानी कि अपने पंचांग की बात करें तो आज है विक्रम संवत 2077 वैशाख माह शुक्ल पक्ष की त्रयोदशी तिथि। त्रयोदशी तिथि आज रात के नौ बजकर बाईस मिनट तक रहने वाला है। उसके बाद चतुर्दशी तिथि आरंभ हो जाएगी। नक्षत्र रहने वाला आज हस्त। हस्त नक्षत्र आज दिन के दो बजकर तैंतालीस मिनट तक रहेगा। उसके बाद चित्रा नक्षत्र आरंभ हो जाएगा। व्रत त्योहार में आज है भौम प्रदोष व्रत। मित्रों, अगर आपको आज का पंचांग और भी विस्तार से जानना है तो हर रोज हमारे चैनल से पंचांग भी अपलोड होता है, तो उसे जरूर देखें। वहाँ पे आपको पूरी जानकारी आज के पंचांग से संबंधित मिल पाएगी और कौन-कौन से मुहूर्त इस दिन में रहने वाले हैं, किन में आपको कुछ काम स्टार्ट करना चाहिए, किन में नहीं करना चाहिए, किन में बचना चाहिए, क्या खा के निकलना चाहिए, संपूर्ण जानकारी एक ही वीडियो में वहाँ पे आपको मिल पाएगी। छोटा ही वीडियो होता है, चार मिनट के आसपास का वीडियो होता है, जिसमें कि सभी प्रकार की जानकारी आपको पंचांग से संबंधित दी जाती है, तो उसे भी जरूर देखें। आज के संपूर्ण राशिफल के वीडियो में हम जानने वाले हैं कुल बारह राशियों का आज का राशिफल। साथ ही हम जानेंगे आज का शुभ समय, अशुभ समय, दिशा शूल, शुभ खाद्य, भाग्यवर्धक उपाय, राशि अनुसार क्या खाद्य पदार्थ आपके लिए आज शुभ रहेगा तथा राशि अनुसार कौन सा रंग आपके लिए आज शुभ रहने वाला है। तो वीडियो में हमारे साथ अंत तक बने रहें और संपूर्ण राशिफल का लाभ उठावें। जिन मित्रों को भी अभी तक अपनी सही राशि पता नहीं चल पाई है, उनको क्या करना होगा, ठीक इसी प्रकार से अपना पूरा विवरण लिखकर हमें बताना होगा, जिसमें आप बताएंगे अपने जन्म की तिथि, जन्म का समय और जन्म का स्थान, ठीक इसी प्रकार से, ताकि हम आपकी कुंडली को एक बार देख पाएँ और आपको बता भी पाएँ कि आपकी सही राशि क्या है और आप भी अपना सटीक राशिफल उसी हिसाब से Dharma Shiksha चैनल पर देख पाएँ। मित्रों, अगर आपको हमारा आज का ये राशिफल का वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करें, साथ ही अपनी प्रतिक्रिया में जय माता दी जरूर लिखें। अगर आपके कुछ सुझाव हों तो भी हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर निश्चित तौर पर बताएं।
मित्रों, आज के बारह राशि का राशिफल आपको बताना आरंभ करूँ उससे पहले आइए जानते हैं आज ग्रहों की स्थिति क्या रहने वाली है। आज बुध सूर्य दोनों एक साथ मेष राशि में, शुक्र वृष राशि में, राहु मिथुन राशि में, चंद्रमा कन्या राशि में, केतु धनु राशि में, गुरु मंगल शनि तीनों एक साथ मकर राशि में है। तो इन्हीं सभी ग्रहों का मिला जुला हाल आज के राशिफल में हम जानने वाले हैं। तो आइए अब बात करेंगे पहली राशि मेष राशि की। मेष राशि में चंद्रमा आज आठवें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज आपकी सामाजिक महत्व के कार्यों में व्यस्तता बनी रहेगी। किसी प्रकार के सामाजिक कार्य करने का अवसर आपको मिल सकता है। आज किसी अनचाहे व्यक्ति से भी आपकी मुलाकात या फोन पे बात या किसी भी तरह से सामना हो सकता है, जिससे आपका मूड भी खराब रह सकता है। खान पान में आपकी रुचि बढ़ेगी। आज आपको सलाह दी जाती है कि किसी भी मामले को हल्के में तो बिल्कुल लेने से बचें, यहाँ पे आपको दिक्कत हो सकती है। आपको आज सफलता मिलने के योग बन रहे हैं, लेकिन आपको उसके लिए मेहनत भी उसी हिसाब से करना चाहिए। बात करेंगे व्यापार और धन की, तो नौकरी और कार्य क्षेत्र में बदलाव का मन आपका हो सकता है। मन कर सकता है जिस जगह नौकरी कर रहे हैं वहाँ से किसी और जगह शिफ्ट होने का, या जो भी कार्य आप व्यवसाय में कर रहे हैं उसे हटा के कोई और नया व्यवसाय आरंभ करने का। आय के साधनों में बढ़ोतरी होगी, खर्च आपका लेकिन बढ़ेगा। बिजनेस पार्टनर की मदद से व्यापार में थोड़ा बहुत लाभ होता हुआ आपको दिख रहा है। बात करेंगे विद्यार्थी की, तो विद्यार्थियों के लिए आज का दिन थोड़ा मेहनत भरा रह सकता है। मेहनत में किसी प्रकार की कोई भी कमी बिल्कुल ना रखें, मेहनत से ही आपको फल की प्राप्ति होगी। स्वास्थ्य की बात करें तो आज के दिन थकान और आलस्य से परेशान रह सकते हैं। अपने आप को कम समय दे पाएंगे। अपने माता के स्वास्थ्य का लेकिन आपको ध्यान रखना चाहिए। बात करेंगे प्रेम संबंध की, तो प्रेम प्रस्ताव आपके आज विफल हो सकते हैं, तो प्यार के इजहार करने से तो बिल्कुल आपको आज बचना चाहिए। लड़ाई झगड़े की भी संभावना यहाँ पे हो रही है, तो बिल्कुल प्यार का इजहार करने से आज का दिन बचें। आज के दिन अगर तांबे के बर्तन में पानी पीते हैं तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग लाल रंग। बात करेंगे वृष राशि की। वृष राशि में चंद्रमा आज नौवें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज आपकी योजना सफल हो सकती है। कुछ भी काम करने के लिए अगर योजना बनाते हैं आप और उस पर काम करेंगे तो आपको उसमें सफलता मिलेगी। दिन भर आप अपने काम में व्यस्त रहेंगे। आज आप अपना काम पूरी एकाग्रता के साथ भी कर पाएंगे। दोस्तों के तरफ से कुछ अच्छी खबर आपको मिल सकती है। संतान से सुख भी मिलेगा। पारिवारिक मामले में थोड़ी उलझन आपकी बढ़ सकती है, साथ ही धैर्य में कमी भी आ सकती है। कार्य क्षेत्र में आपकी स्थिति में सुधार भी संभव है।
बात करें व्यापार और धन की, तो व्यापार और निवेश में धन हानि की संभावना बन रही है, तो सलाह विचार करके ही कुछ कार्य करें। बिल्कुल ही आपको सावधानी से व्यापार में अपने कदम रखने हैं और निवेश करने से तो बिल्कुल बचना ही चाहिए आपको, बहुत ज़रूरी हो करना ही है तो कुछ लोगों से सलाह जरूर लें, जो कि अनुभवी हों, ऐसे लोगों से सलाह जरूर लें। आज आपके खर्च में बढ़ोतरी होगी। बात करेंगे विद्यार्थी की, तो आज विद्यार्थियों के आत्मविश्वास में बढ़ोतरी होगी, जिससे लक्ष्य को प्राप्त करने में आपको आसानी भी होगी। स्वास्थ्य की बात करें तो आपका स्वास्थ्य आज ठीक ठाक रहेगा, लेकिन अपने पिता के स्वास्थ्य का आपको ध्यान रखना चाहिए आज। बात करेंगे प्रेम संबंध की, तो अविवाहित लोगों को प्रेम संबंध में आज सचेत रहने की जरूरत है। आपके प्रेम संबंध उजागर हो सकते हैं। साथ ही आपके पार्टनर का मूड भी खराब रह सकता है। जीवन साथी से आज नोकझोंक की संभावना भी बन रही है। आज के दिन अगर दूध से बनी हुई चीज़ें खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग केसरिया रंग। बात करेंगे मिथुन राशि की। मिथुन राशि में चंद्रमा आज दसवें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज किसी पर ज़्यादा भरोसा करने से बचें। कार्य क्षेत्र में आपके अधिकारी आज प्रसन्न रहेंगे आपसे। आपके आत्मविश्वास में भी बढ़ोतरी होगी। मकान, जमीन, जायदाद से संबंधित मामले आपके सुलझ सकते हैं। कुछ लोगों से दोस्ती आपकी हो सकती है। आज आपकी बोली गई बातों का गलत अर्थ भी कहीं ना कहीं निकाला जा सकता है, तो आपको क्या करना चाहिए, जो भी बोलें बिल्कुल सोच समझ कर बोलें। और जो भी इस तरह के खतरनाक व्यक्ति होते हैं इनके सामने अकेले में कुछ भी बोलने से बचें। अगर उनको कुछ कहना हो, जो भी झूठे व्यक्ति हैं तो दो चार लोगों के सामने कहें जो भी कहना हो, ताकि दो चार लोग आपकी गवाही में रहें कि आपने क्या कहा है। नहीं तो वो आपके बातों का गलत अर्थ निकाल सकते हैं और दूसरे जगह प्रचारित भी कर सकते हैं कि मुझे ये ऐसा इसने कहा। बात करेंगे व्यापार और धन की, तो आज व्यापार में परिवर्तन की संभावना बन सकती है। कहीं अगर निवेश करना चाहते हैं तो कर सकते हैं इसके लिए, लेकिन आपको कुछ लोगों की सलाह जरूर लेनी चाहिए। नहीं सलाह लेना चाहते तो अपने मन से ही सोच विचार के ही करना चाहिए। खर्च में आपकी बढ़ोतरी आज होगी, जिसके कारण आपकी चिंता थोड़ी बढ़ सकती है। बात करेंगे विद्यार्थी की, तो विद्यार्थियों की रुचि आज पढ़ाई में बढ़ेगी, साथ ही इसके परिणाम भी अच्छे होंगे। स्वास्थ्य की बात करें तो सिर और पेट संबंधी कुछ परेशानी आपको रह सकती है। अपने भोजन का तो बिल्कुल ध्यान आपको रखना चाहिए। कोई पुरानी बीमारी भी आपको आज परेशान कर सकती है। बात करेंगे प्रेम संबंध की, तो आज अपने जीवन साथी के प्रति सकारात्मक विचार रखें, उनकी भावनाओं का सम्मान भी करें। साथ ही आने वाले दिनों के महत्वपूर्ण कामों की योजना उनके साथ शेयर जरूर करें, इससे आपके संबंध बेहतर होंगे। आज के दिन अगर केला खाते हैं तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग भगवा रंग। बात करें कर्क राशि की, कर्क राशि में चंद्रमा आज ग्यारहवें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप परिवार की कला सुधारने में आज आपको सफलता मिल सकती है। पुराने विवाद और परेशानियां खत्म होते हुए दिखेंगे। आपके सोचे हुए काम भी पूरे हो सकते हैं, साथ ही आपको किस्मत का आपके साथ मिल सकता है। कुछ लोगों के साथ आपके मनमुटाव भी हो सकते हैं, जिसके कारण आप चिंतित भी रहेंगे। आज अपने वाहन को चलाने से बचें। अगर चलाना ही पड़े तो बिल्कुल नियंत्रण में चलाएं, क्योंकि दुर्घटना की संभावना भी आपकी बन रही है, तो आपको आज संभल कर रहना चाहिए। बात करें व्यापार और धन की, तो आज व्यापार के मामले में कोई भी फैसला जल्दबाजी में लेने से बिल्कुल बचें। आज आपके ज़्यादातर शौक हालांकि पूरे हो सकते हैं, थोड़ी बहुत खरीदारी के योग भी बनेंगे, जिसके कारण आपका खर्च भी बढ़ेगा। बात करें विद्यार्थी की, तो विद्यार्थियों की मेहनत से आपको आज सफलता की प्राप्ति हो सकती है। मेहनत में किसी प्रकार की कोई भी कमी बिल्कुल ना रखें, मेहनत ही आपको सफलता की तरफ ले जाएगा, तो मेहनत ही एक सहारा है। इसके साथ साथ माँ सरस्वती की पूजा करें। माँ सरस्वती की कृपा से आपकी स्मरण शक्ति बढ़ेगी, सोचने समझने की शक्ति बढ़ेगी, जिससे आप अच्छा और भी कर पाएंगे। स्वास्थ्य की बात करें तो अपने स्वास्थ्य में आज आपके उतार चढ़ाव आ सकता है, थकान और आलस भी बना रहेगा, मन में थोड़ी चिड़चिड़ापन भी रह सकती है। तो पौष्टिक चीज़ों का भोजन करें ताकि शरीर में शक्ति बनी रहे और चिड़चिड़ापन ना आए। बात करेंगे प्रेम संबंध की, तो आज जीवन साथी से कोई उपहार आपको मिल सकता है, आपके प्रेम संबंध मजबूत भी होंगे, पति पत्नी के बीच अच्छी समझ भी बनी रहेगी। आज के दिन का चावल खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग लाल रंग। बात करेंगे सिंह राशि की। सिंह राशि में चंद्रमा आज बारहवें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज आपका मन सामाजिक कार्यों में लगा रहेगा, परिवारजनों का स्नेह आप पर बना रहेगा। लंबी यात्रा के योग आपके लिए बन सकते हैं, लेकिन यात्रा करने से बचें, बिना जरूरी के यात्रा करने से खासकर बचें। कार्य क्षेत्र में आपके अधिकारी जो भी आपके सीनियर हैं वो आपके कामों से प्रसन्न हो सकते हैं। अपनी वाणी पे नियंत्रण रखें, जो भी बोलें बिल्कुल सोच समझ कर बोलें और ज़्यादा आत्मविश्वास में भी ना पड़ें। ज़्यादा आत्मविश्वास में रहना या ऐसी कुछ बात बोल देना, इससे आपको आज हानि हो सकती है, बने हुए काम भी बिगड़ सकते हैं, तो ऐसी बातों से बिल्कुल बचें। अपनी बात आपको शेयर करने का किसी से मन करेगा, लेकिन बातें शेयर करने के लिए व्यक्ति का चुनाव बहुत ही सोच समझ कर करें। बात करेंगे व्यापार और धन की, तो पैसे कमाने के नए मौके आपको मिलेंगे, साथ ही खर्च की अधिकता भी रहेगी, तो अपने बढ़ते हुए खर्च पे नियंत्रण रखें। बात करें विद्यार्थी की, तो विद्यार्थियों को सफलता प्राप्त करने के लिए ज़्यादा मेहनत करना पड़ेगा, लेकिन जो विद्यार्थी मेहनत करेंगे उन्हें सफलता की प्राप्ति भी होगी। स्वास्थ्य की बात करें तो स्वास्थ्य के मामले में आज सावधानी बरतें, मौसमी बीमारियां आपको परेशान कर सकती है। बात करें प्रेम संबंध की, तो आपके जीवन साथी का रवैया आपको परेशान कर सकता है। शादीशुदा लोगों को आज सावधान रहने की जरूरत है। आज के दिन अगर चांदी के बर्तन में खीर खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग ऑरेंज कलर। बात करेंगे कन्या राशि की। कन्या राशि में चंद्रमा आज प्रथम स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज आपको आपके भाइयों और मित्रों का सहयोग प्राप्त होगा। काम धंधा बढ़ाने के लिए जो भी मेहनत आपने अपने पिछले दिनों में किया है उसका फल आपको अब मिलेगा। आपके सोचे हुए काम भी पूरे हो सकते हैं। साथ ही आपके आक्रामक रवैये की वजह से आप परेशान भी थोड़े बहुत रह सकते हैं। आज किसी से कर्ज बिल्कुल ना लें। नौकरी करने वाले जातकों के अपने सीनियर अधिकारियों से संबंध आज बिगड़ सकते हैं, तो इसमें आपको सावधानी भी बरतनी चाहिए। बात करेंगे व्यापार और धन की, तो आपकी आय में बढ़ोतरी होगी। व्यापारियों के लिए आज कहीं अच्छा रहेगा। आज कहीं निवेश करना आपके लिए लाभदायक भी सिद्ध हो सकता है, लेकिन निवेश बिल्कुल सोच समझ कर ही करें। बात करेंगे विद्यार्थी की, तो विद्यार्थियों के लिए सफलता के योग बन रहे हैं। मेहनत में किसी प्रकार की कोई भी कमी बिल्कुल ना रखें। स्वास्थ्य की बात करें तो आज आपको गैस और एसिडिटी का सामना करना पड़ सकता है, तो आपको क्या करना चाहिए, मसालेदार खाने से या ऐसे किसी खास खाद्य पदार्थ से जिसके खाने से गैस होता है या पेट खराब रहता है, आपको बचना चाहिए। बात करेंगे प्रेम संबंध की, तो जीवन साथी से सम्मान और प्यार आपको मिलेगा। दाम्पत्य जीवन मधुर रहेगा और विवाहित प्रेमियों के लिए भी आज कहीं अच्छा रहने वाला है। आज के दिन अगर मूंग की दाल खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग सुनहरा रंग। बात करेंगे अब तुला राशि की। तुला राशि में चंद्रमा आज दूसरे स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज आपको नज़दीकी दोस्तों और प्रेमी जनों से मदद मिल सकती है। किसी बुजुर्ग की सलाह लेंगे, अनुभवी लोग की सलाह लेंगे तो आपके समस्या का समाधान भी हो सकता है। आज आपको आपकी उत्सुकता कई नई चीज़ें भी सिखा सकती है। साथ ही आज आपको छोटी-छोटी बातों पर गुस्सा भी आ सकता है, तो अपने गुस्से पर नियंत्रण रखें। आत्मविश्वास से आज परिपूर्ण रहेंगे, परंतु आय में कमी और खर्चों में अधिकता से चिंतित भी रहेंगे। अपनी काबिलियत पर भरोसा रखें, सब कुछ ठीक हो जाएगा। समाज में आपको मान सम्मान की प्राप्ति भी होगी। बात करेंगे व्यापार और धन की, तो आज व्यापार करने वाले जातकों के आय में कमी आ सकती है। व्यापारी जन अपने फैसले जल्दबाजी में ना लें, आपके खर्च भी आज बढ़ेगी। बात करेंगे विद्यार्थी की, तो विद्यार्थियों का मन आज पढ़ाई में लगेगा और उनको सफलता भी मिलेगी। स्वास्थ्य की बात करें, थकान हो सकती है आपको, नींद में कमी भी आ सकती है। पुराने रोग आपको आज परेशान भी कर सकते हैं।
बात करें प्रेम संबंध की, तो दाम्पत्य जीवन की खुशियां बढ़ सकती है। प्रेमियों के लिए आज कहीं अच्छा रहने वाला है। अनुकूल नतीजे मिलने के योग भी बन रहे हैं। अविवाहित जातकों के लिए आज विवाह के प्रस्ताव भी आ सकते हैं। आज के दिन का दही अपने खाद्य पदार्थ में शामिल करेंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग फिरोजी रंग। बात करेंगे वृश्चिक राशि की। वृश्चिक राशि में चंद्रमा आज तीसरे स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज जीवन का कोई भी बड़ा फैसला लेने से आपको बचना चाहिए। अगर जरूरी हो तो कुछ लोगों से सलाह जरूर लें इसके लिए। अगर कुछ बड़ा फैसला लेना हो तो उसके बाद ही फैसला लें, क्योंकि आपके द्वारा लिए गए फैसले आज गलत साबित हो सकते हैं। तो आपको बचना चाहिए सीधे सीधे फैसले लेने में। किसी अन्य की भी सहायता अगर लेंगे फैसले लेने में तो आपको सफलता मिल सकती है। कोई पुराना दोस्त आपको आज मिल सकता है। आपके संतान को कष्ट भी आपकी वजह से हो सकता है, तो जरूर सुनिश्चित करें कि आपके द्वारा कुछ ऐसी बातें ना हो ताकि उसको कष्ट का सामना करना पड़े। आज किसी मित्र से आपकी अनबन की संभावना बन रही है तो अपनी वाणी पर नियंत्रण भी रखें। परिवार के साथ किसी धार्मिक कार्य करने का मन आपका कर सकता है। घर पे बैठ के आराम से पूजा पाठ करें, पूरे परिवारजन एक साथ सम्मिलित होकर पूजा पाठ करें, इसका फल कुछ और ही होता है, जरूर कीजिए। बात करेंगे व्यापार और धन की, तो किसी प्रियजन की मदद से आपके व्यापार में वृद्धि हो सकती है। माता-पिता से भी आपको आर्थिक सहयोग आज मिल सकता है। आज कहीं भी अगर आप निवेश करेंगे तो आपको फायदा होगा। व्यापार में नए अनुबंध हो सकते हैं। कुल मिलाकर आपका आर्थिक पक्ष आज बेहतर भी रहेगा। बात करेंगे विद्यार्थी की, तो विद्यार्थी आज अपने पढ़ाई को लेकर थोड़े चिंतित और निराश रह सकते हैं, लेकिन आपको चिंता और निराशा से निकलकर अपनी पढ़ाई में मेहनत करना होगा। सफलता आपको तभी मिलेगी। स्वास्थ्य की बात करें तो गले या मुंह से संबंधित कुछ परेशानियां रह सकती है, तो अपना ध्यान रखें। प्रेम संबंध की बात करें तो प्रेम संबंधों के लिए आज के दिन बढ़िया रहने वाला है। जीवन साथी आज आपकी कई तरह की इच्छाओं की पूर्ति भी करेंगे। वैवाहिक जीवन में समरसता आपकी बनी रहेगी। आज के दिन अगर गेहूं से बनी हुई चीज़ें खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग लाल रंग। बात करेंगे धनु राशि की। धनु राशि में चंद्रमा आज चौथे स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज आपको कुछ फंसे हुए कार्यों को निपटाने में सफलता की प्राप्ति होगी। आज आपके लिए बहुत अच्छा दिन है। बहुत सारे कार्यों को आप खत्म कर सकते हैं। अपने काम को लेकर अगर आप संकोच में नहीं रहेंगे तो आपको फायदा होगा। आज हो सकता है आपको अपना प्रभाव जमाने के लिए कहीं पर झूठ भी बोलना पड़े। आज आप अपने बच्चों की पढ़ाई में भी रुचि ले सकते हैं। बात करेंगे व्यापार और धन की, तो आज कहीं भी धन निवेश करने से बचें, आपको हानि यहाँ पे हो सकती है। आज आपके पैसे ज़्यादा खर्च हो सकते हैं, लापरवाही और संकोच में ना पड़ें, इससे आपको आपके करियर में हानि होगी। व्यापार में अगर योजनाबद्ध तरीके से आगे बढ़ेंगे तो आपको फायदा भी होगा।
बात करेंगे विद्यार्थी की, तो विद्यार्थियों के लिए आज के दिन अनुकूल रहने वाला है। मेहनत ज़्यादा आपको करना पड़ सकता है, मेहनत करेंगे तो सफलता की प्राप्ति भी जरूर होगी। स्वास्थ्य की बात करें तो आज आपको सिर में दर्द रह सकता है, साथ ही कफ का सामना भी करना पड़ सकता है, तो अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखें। ठंडी चीज़ें खाने से तो बिल्कुल बचें। बात करें प्रेम संबंध की, तो आज आपका वैवाहिक जीवन सुख में रहेगा, लेकिन जीवन साथी के स्वास्थ्य का आपको ध्यान रखना चाहिए और विवाहित लोगों को भी प्रेम संबंध में सफलता मिलने के योग बन रहे हैं। प्यार के इजहार करने के लिए आज का दिन अच्छा आपके लिए रहेगा। आज के दिन अगर तांबे के बर्तन में पानी पीते हैं तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग ऑरेंज कलर। बात करेंगे मकर राशि की। मकर राशि में चंद्रमा आज पांचवें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप निजी और कामकाजी जीवन में कुछ अच्छे बदलाव के संकेत आपको मिल सकते हैं। नौकरी और कारोबार में आपको अपने व्यवहार को और भी अच्छा अपेक्षाकृत करने की जरूरत है। कामकाज में आपको सफलता मिल सकती है। ऑफिस में या फील्ड में आपको आज अपेक्षाकृत ज़्यादा समय देना पड़ सकता है। आज कुछ नकारात्मक सोच भी आ सकती है और ऐसे नकारात्मक सोच आपको हानि भी करा सकते हैं। बात करेंगे व्यापार और धन की, तो भौतिक सुख सुविधा वाली चीज़ों में बढ़ोतरी होगी, व्यापार में मुनाफा भी होगा। साथ ही नौकरी के लिए भी अनुकूल स्थिति आपके लिए बनी रहेगी, अपने व्यापार में वृद्धि भी कर पाएंगे। बात करेंगे विद्यार्थी की, तो विद्यार्थियों को आज ज़्यादा मेहनत करना पड़ सकता है। मेहनत करें, उसका फल भी आपको उतना ही मिलेगा। स्वास्थ्य की बात करें तो स्वास्थ्य में आज उतार चढ़ाव के योग बन रहे हैं, लेकिन भोजन संबंधी कुछ दिक्कतें हैं तो वो खत्म भी होंगे। प्रेम संबंध की बात करें तो प्रेम संबंधों में आज उतार चढ़ाव के योग बन रहे हैं। जीवन साथी की मदद और प्यार आपको मिलेगा, लेकिन जीवन साथी से वाद विवाद में बिल्कुल ना पड़ें, लड़ाई झगड़े भी आपके हो सकते हैं यहाँ पे। आज के दिन गुड़ अपने खाद्य पदार्थ में शामिल करेंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग भगवा रंग। बात करें कुंभ राशि की। कुंभ राशि में चंद्रमा आज छठे स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज अगर आप कोई कार्य आरंभ करेंगे तो उसमें आपको सफलता मिलेगी, उसमें फायदा होगा। कुछ क्षेत्रों में तो नई शुरुआत भी हो सकती है। किसी प्रकार के धार्मिक कार्य करने के योग बन रहे हैं। धार्मिक कार्य निश्चित तौर पर कीजिए और पूरे परिवारजन एक साथ मिलकर कीजिए। घर में जहाँ भी पूजा स्थल है वहाँ बैठ के जरूर कीजिए, संध्या आरती कीजिए, दिन का पूजा कीजिए। जरूर कोई ना कोई एक समय ऐसा चुनिए जिसमें कि परिवार के सभी सदस्य उस पूजा में भाग लें, भले ही वो पूजा पाँच मिनट के लिए ही क्यों ना हो। परिवार में सुख सुविधाओं का विस्तार भी हो सकता है। संतान की तरफ से आपको थोड़ी चिंता आज रह सकती है, खास करके संतान की गतिविधियों से। किसी से आपके आज वाद विवाद हो सकते हैं, तो ऐसी स्थिति ना आने दें। विवादों से तो आज बिल्कुल बचें। बात करें व्यापार और धन की, तो व्यापार में नया कार्य आरंभ कर सकते हैं, लेकिन नया कार्य आरंभ करने से पहले वीडियो के अंत में जोर जाने आज का शुभ समय क्या है। शुभ समय में नया कार्य आरंभ करें ताकि आपको सफलता की प्राप्ति निश्चित तौर पर हो।
पैसे के लेन देन में आपको किसी के झूठ के कारण आज नुकसान हो सकता है। कोई अटका हुआ, फंसा हुआ धन ऐसा प्राप्त हो सकता है। बात करें विद्यार्थी की, तो विद्यार्थियों के लिए आज का दिन बढ़िया रहने वाला है। मेहनत करें, सफलता की प्राप्ति आपको होगी। स्वास्थ्य की बात करें तो स्वास्थ्य आपका अच्छा रहने वाला है। सुबह सुबह अंकुरित अनाज खाएंगे तो आपका पेट साफ रहेगा और स्वस्थ भी रहेंगे। प्रेम संबंध की बात करें तो प्रेम संबंधों के लिए आज का दिन बढ़िया रहने वाला है। जीवन साथी का सहयोग आपको प्राप्त होगा, लेकिन जीवन साथी के भावनाओं का जरूर आज ख्याल रखें। आपके जीवन साथी आज ज़्यादा भावुक हो सकते हैं, छोटी-छोटी बातों पर उन्हें ज़्यादा बुरा लग सकता है, तो उनका ध्यान रखें। आज के दिन गेहूं से बनी हुई चीज़ें खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग चॉकलेटी कलर। बात करेंगे मीन राशि की। मीन राशि में चंद्रमा आज सातवें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप घर परिवार की स्थिति में सुधार लाने के आपके विचारों से उनको समर्थन मिल सकता है। आपके रोजमर्रा के काम पूरे हो सकते हैं। तनाव से बाहर निकलने में आपको मदद भी मिलेगी। आज आप दूसरों की मदद भी करेंगे। कुछ पुराने मामले आपके आज सुलझ सकते हैं। कुछ लोग आपकी भावनाओं से लेकिन आज खेल भी सकते हैं, आपको बेवकूफ़ बनाने की कोशिश कर सकते हैं, तो ऐसे लोगों से बिल्कुल सावधान रहने की आज आपको ज़रूरत है। किसी प्रकार के वाद विवाद से बिल्कुल बचें। बात करेंगे व्यापार और धन की, तो व्यापार में आज आपकी व्यस्तता बनी रहेगी। आर्थिक स्थिति आपकी बेहतर भी होगी। विद्यार्थी की बात करें तो विद्यार्थियों के लिए आज के दिन अच्छा रहने वाला है। कम मेहनत में भी ज़्यादा सफलता की प्राप्ति आज आपको हो सकती है। फिर भी मेहनत में किसी प्रकार की कोई भी कमी बिल्कुल ना रखें। स्वास्थ्य की बात करें तो पुराने रोग आपके खत्म हो सकते हैं। स्वास्थ्य में सुधार होगा। दाएं हाथ या शरीर के किसी भी दाएं अंग में चोट लग सकती है, तो यहाँ पे आपको संभल कर रहना चाहिए। प्रेम संबंध की बात करें, दाम्पत्य जीवन सुख में रहेगा, घर में खुशी का माहौल भी बना रहेगा। आज के दिन कुछ तला हुआ भोजन करते हैं तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग लाल रंग। तो मित्रों ये था हमारे आज के बारह राशि का राशिफल। अब जान लेते हैं आज का शुभ समय। आज का शुभ समय यानी कि गुलिक काल दिन के बारह बजे से लेकर एक बजकर तीस मिनट तक। इस समय में कुछ भी नया कार्य आरंभ करेंगे तो उसमें आपको सफलता मिलेगी। आज का अशुभ समय यानी कि राहु काल रहने वाला है। दिन के तीन बजकर सोलह मिनट से लेकर दिन के चार बजकर चौवन मिनट तक। इस समय में कुछ भी नया कार्य करने से बिल्कुल बचें। दिशाशूल रहने वाला है उत्तर दिशा में। उत्तर दिशा में किसी खास प्रयोजन से यात्रा करने से बचें, हानि आपको हो सकती है यहाँ पे। आज के दिन अगर गुड़ अपने खाद्य पदार्थ में शामिल करेंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। तो मित्रों मिलते हैं इसी तरह की अन्य ज्ञानवर्धक वीडियो के साथ, अलग राशिफल के वीडियो के साथ या पंचांग के वीडियो के साथ। तब तक देखते रहिए Dharma Shiksha. जय माता दी।